जै उसो ने छोटी WWE को और उनके कितम जारे भी AEW के तरफ जाने कैसा क्या हुआ समेटाव लाइब में जिसके कारण जै उसो WWE छोड़कर जाने वाले हैं तो इस वीडियो का एंटेक देखना चली शुरू करते हैं तो इस उसमेटाव मैं आपको बताए कि रोमन ड्रेंज जै उसो एंड जीमी उसो होने वाले थे जहांपर जीमी उसो ने यह कहा कि मुझे अगरा ट्राइबल चीफ बनना था इसलिए मैंने उनके अपर अटाक कि ए जै उसो के ओपर आइसा जीमी उसो का कहना है और एंडिक मे काफी दाद the rumors आने लएगी अभी जे उस्व डबली चोड़ कर एई डबल के तरफ जाने वाले हैं यह तर रिमर्स है अगर आप ऐसा सोच रहें कि जे उस्व डबली चोड़कर एई डबली में जाने वाल है तो ऐसा बिल्कुल नहीं लगता मुझे कि यहाँ पर जो है वह बस तो यहां पर मुझे पॉसिबली लगता है कि रोम और रेज्स वरसे जीमी उसो के बीच अंडू स्वीडर यूनिवर्सल जैंबिर्शिप के लिए मैच देखने को मिलने वाल है पेबैक पेपर यू में इसलिए डबले डबले ने जै उसो को ऐसा डबले डबले से बाहर जाते पूस्ट डाला था कि वह मीटन गरिट के लिए का था यहां पर उन्हें कहा था कि पेबैक में रेफरी होने वाला है तो यह रूमर काफी जादा स्विस्पैकुलेट हुआ कि यहां पर जो स्पोईर कर दिया रिकिशी ने उनका चो आने वाला एपिरेंस डबली डबली में इस रेफरी का यहां पर उन्हें रियक्ट किया है कि यह पर यह जो न्यूज है वह बिल्कुल फेक है यहां पर देख सकते हैं तो यह थिंग कितनी जूट है यह तो हमें आने वाले टाइम में बताद चलेगा लेकिन यहां पर जो है जे उसो क्या ठबलीट भी चोड़के ज